Hello Friends, मैं हूं तन्मय, स्वागत है मेरा इस YouTube channel Tanmay self creation को। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आज आपको बताऊंगा कि आप जो शादी वगैरह में जो बोर्ड लाइट तैयार करते हैं, जो देखा होगा जो एक बाटम लेकर थ्री बाई थ्री का और जो सेवन सेवन फुट का जो लाइट गेट वगैरह तैयार होता है, उसके लिए एक रनिंग होता है जो लाइट, तो उसको जो एक दो तीन चार पाँच ऐसे तरह रनिंग होता है एक लाइट, तो उसी लाइट अब कैसे वो तैयार होता है और जो शादी में जो भी हम डेकोरेशन लाइट तैयार करते हैं तो उसी सर्किट को लेकर हम तैयार करते हैं, तो उसको जो हम बोलते हैं 5 Run Ckt. तो 5 Run Ckt के बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। तो 5 Run Ckt आपको ऐसे तरह दिखेगा दोस्तों, देखिए ये जो है आपका 5 Run Ckt. तो इस वीडियो में मैं आज आपको बताऊंगा ये 5 Run Ckt Kya He. तो 5 Run Ckt में हम क्या कर सकते हो, तो ये जो 5 रन आता है ये तो दो टाइप का आता है, एक पॉजिटिव वाला सर्किट आता है और ये नेगेटिव वाला भी सर्किट आता है। तो ये 12 वोल्ट में काम करता है और उसका डिटेल्स वगैरह मैं बताऊंगा, उसका कनेक्शन कैसे करेंगे, आप कैसे जानेंगे कि ये पॉजिटिव सर्किट है और नेगेटिव सर्किट है। तो इस वीडियो में सिर्फ बताऊंगा इसका काम क्या है और कैसे तरह आप जानेंगे और सब कुछ डिटेल्स वगैरह। तो इस सर्किट को लेकर बहुत कुछ हम बनाएंगे, ये तो सिर्फ यूज होता है बॉल लाइट के लिए। तो मैं इसी सर्किट को लेकर बहुत सारा सर्किट बनाऊंगा, जो चेजर सर्किट भी इसको बनाएंगे, एसी चेजर सर्किट सब कुछ वगैरह आगे वीडियो बनाऊंगा। तो इस वीडियो में इतना ही सिर्फ बताऊंगा। तो दोस्तों चलते हैं, शुरू करते हैं। और एक बात दोस्तों, आप चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो यहाँ पे Subscribe कर दीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसको दबाकर ऑल वाला नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए। तो जब भी मैं इसी तरह नया नया वीडियो अपलोड करूंगा इस चैनल में तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो चलते हैं दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो को।
Tanmay Self Creation.
तो दोस्तों देखिए यहाँ पे ये जो मैं सर्किट रखा हूँ ये इसको बोलते हैं हम 5 Run Ckt. तो मेरे पास ये 4 सर्किट है, तो इसका अंदर हमारा पॉजिटिव सर्किट मिलेगा और नेगेटिव सर्किट भी है। तो यहाँ पे क्या करना होगा, तो पहले मैं आपको बता देता हूँ ये सर्किट का काम क्या होता है और इसका अंदर कौन कौन सा वाला सर्किट कंपोनेंट, जो इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट यूज होता है, कौन सा वाला सर्किट कंपोनेंट यूज होता है। तो पहला बात मैं करता हूँ, ये जो है 5 Run Ckt ऐसे तरह बोलता है, इसका आउटपुट जो टर्मिनल होगा ये वाला 1 2 3 4 5 ऐसे तरह जो देख रही है, तो ये वाला देखिए अच्छा होगा आपके लिए। देखिए यहाँ पे ये जो 1 2 3 4 5 यहाँ पे आपका आउटपुट टर्मिनल होगा। इनपुट कहाँ होगा, देखिए दोस्तों यहाँ पे मेरा कैपेसिटर लगा हुआ है, तो कैपेसिटर का एक माइनस टर्मिनल यहाँ पे दिया हुआ है। तो इसी माइनस टर्मिनल में जो टर्मिनल आएगा ये हमारा नेगेटिव, मतलब लिखा हुआ है जी कि भी भी माइनस लिखा हुआ है, माइनस भी। तो वोल्टेज जो, जो भी वोल्टेज हम देंगे इस साइड हमारा जो इनपुट सप्लाई देंगे नेगेटिव वोल्टेज। और पॉजिटिव सप्लाई कहाँ पे देंगे, यहाँ पे देखिए प्लस बी लिखा हुआ है, प्लस बी लिखा हुआ है। और ये जो डायोड लिखा, डायोड दिख रही है ना, I N four zero zero seven का जो 1 एम्पियर का एक डायोड लगा हुआ है, तो इसका इनपुट साइड जो ब्लैक वाला साइड जो होता है ये इसका पॉजिटिव इनपुट होगा। तो ये दोनों, ये इसका जो इनपुट और आउटपुट चला गया। तो दोस्तों इसका अंदर कौन कौन सा वाला जो कंपोनेंट्स यूज होता है, देखिए यहाँ पे एक यूज होता है ये जो कैपेसिटर, और यहाँ पे जो आईसी आप देख रही है छोटा वाला, ये 555 का जो टाइमर आईसी, ये टाइमर आईसी यूज होता है। और यहाँ पे भी एक कैपेसिटर यूज होता है। और ये जो बड़ा वाला आईसी आप देख रही है ये आपका 4017 का जो रनिंग वाला आईसी होता है। तो इसका जो आईसी लगा हुआ है 4017 का। और यहाँ पे आपको जेनो डायोड मिलेगा कि वोल्टेज को वो एक कम करके छोड़ेगा, ये जो जेनो डायोड। और यहाँ पे कुछ रजिस्टर वगैरह लगा हुआ है। और यहाँ पे जो आपको ट्रांजिस्टर दिख रही है, छोटा छोटा जो कला कला दिख रही है आपको, तो ये जो आपका पूरा हमारा जो B C five four seven का एक ट्रांजिस्टर होता है, तो B C five four seven का ट्रांजिस्टर होता है, वो एन पी एन वाला ट्रांजिस्टर होता है। तो एन पी एन मतलब नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव। तो उसका ऊपर मैं ट्रांजिस्टर का ऊपर वीडियो डालूंगा आगे, मेरे चैनल के साथ जुड़ी रहिए, मैं एक एक करके सबका डिटेल्स में बताऊंगा। और यहाँ पे जो आईसी लगा हुआ है, ये भी एक तरह ट्रांजिस्टर है। तो यहाँ पे जो पांच आईसी लगा हुआ है कि ये इस ये ही सिर्फ इस कंपोनेंट यूज होता है ये जो 5 Run Ckt में। और एक बात दोस्तों, यहाँ पे जो पोटेंशियोमीटर यूज होता है ये हमारा टेन के या ट्वेंटी के के आसपास हमारा जो पोटेंशियोमीटर यहाँ पे यूज होता है। वेरिएबल रजिस्टर जहाँ जिसको बोलते हैं उसको पोटेंशियोमीटर इसको बोलते हैं। तो ये हमारा यहाँ पे लगा हुआ है। तो ये था ये सर्किट का काम। तो सभी सर्किट में ये लगा हुआ है ये जो कंपोनेंट्स। तो दोस्तों यहाँ पे जो हम इसको इनपुट सप्लाई देंगे, ये ये हमारा डीसी में काम करेगा, डायरेक्ट एसी में नहीं काम करेगा। ये डायरेक्ट हमारा डीसी में काम करेगा। मतलब हमारे हमको इसको इनपुट देने से पहले हमको एक अडेप्टर चाहिए। जो अडेप्टर है ये 12 वोल्ट डीसी में काम करेगा, ये जो सर्किट। तो इस ये आपको मन में डाउट होगा, हम 12 वोल्ट देंगे, 5 वोल्ट देंगे, क्या होगा, और उसका जो 24 वोल्ट भी हम दे सकते हैं, क्यों नहीं दे पाएंगे। तो ये सिर्फ 12 वोल्ट में काम करेगा, 5 वोल्ट में भी काम करेगा, क्योंकि इसका अंदर जो आईसी लगा हुआ है ना, ये जो 4017 का आईसी और 555 का जो टाइमर आईसी यहाँ पे यूज होता है, ये आईसी हमारा 12 वोल्ट में चलता है। 5 वोल्ट से 12 वोल्ट तक ये चलता है। तो इसलिए यहाँ पे आपको 5 वोल्ट से 12 वोल्ट का अंदर देना पड़ेगा। और एक बात दोस्तों, मैं बोलता, बोला कि सिर्फ 12 वोल्ट दीजिए, आपको ये 5 रन चलेगा, क्योंकि इसका जो आउटपुट निकलेगा 12 वोल्ट निकलेगा। मान लो कि यहाँ पे हम 5 वोल्ट देंगे तो ये आईसी को देखकर हम वोल्टेज देंगे, तो ये जो आईसी हमारा 12 वोल्ट में चलेगा। तो यहाँ पे जो हम सप्लाई देंगे तो 12 वोल्ट देंगे, तो 12 वोल्ट दे, देने से बाद यहाँ पे जो आउटपुट निकलेगा 12 वोल्ट का आउटपुट निकलेगा, तो उसी हिसाब से हम लोड देंगे। मान लो कि यहाँ पे हमारा 5 वोल्ट लोड मतलब दे दिया, हमारा इनपुट सप्लाई दे दिया 5 वोल्ट, तो यहाँ पे आपको 5 वोल्ट निकलेगा। मान लो कि इस जगह हम जहाँ पे भी मान लो कि यहाँ पे हम चार एलईडी लगा लगा चुका थे यहाँ पे, तो यहाँ पे हमारा दो एलईडी लगेगा। इसलिए इस 12 वोल्ट में अच्छे से काम करेगा ये जो 5 Run Ckt होता है। ये था इसका 5 Run Ckt. तो दोस्तों इसका कनेक्शन कैसे करेंगे एलईडी के साथ, कैसे तरह रनिंग होगा मैं आगे बताऊंगा। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ इसको, ये जो ये जो आईसी होता है, सॉरी ये जो सर्किट होता है हमारा 5 Run Ckt, ये सर्किट हमारा दो टाइप का आता है। तो दो टाइप का मतलब एक पॉजिटिव सर्किट होता है और एक नेगेटिव सर्किट होता है। तो ये यहाँ पे तो आपको चार जो सर्किट आपको दिख रही है, ये वाला जो चार सर्किट आपको दिख रही है, तो इसका अंदर आप कैसे पहचानेंगे कि ये हमारा एक पॉजिटिव सर्किट है और नेगेटिव सर्किट क्या होता है।
तो पहले मैं बता देता हूँ पॉजिटिव सर्किट इसको क्यों बोलते हैं और नेगेटिव सर्किट इसको क्यों बोलते हैं। इसका कनेक्शन मैं आपको करके दिखाऊँगा कि कैसे तरह कनेक्शन हो रहा है। तो कनेक्शन डायग्राम पहले देख लीजिए, उसके बाद मैं बताऊँगा इस सर्किट में आपको पॉजिटिव कौन सा मिलेगा और नेगेटिव जो सर्किट आपको कैसे चुनेंगे इसका अंदर। तो मैं पहले आपको सर्किट डायग्राम करके बता देता हूँ कैसे तरह कनेक्शन करेंगे पहले। तो दोस्तों यहाँ पे देखो, ये जो मैं 5 Run Ckt लिखा हुआ है और मैं यहाँ पे डायग्राम भी साथ आपको बताऊँगा कनेक्शन कैसे होता है। ये मैं लिखा हूँ पॉजिटिव सर्किट और यहाँ पे जो ये जो मैं सर्किट बता रहा हूँ, ये जो 12 वोल्ट हमारा पावर सप्लाई अडेप्टर है और ये हमारा 5 Run Ckt, ये वाला जो होता है ये हमारा 5 Run Ckt और ये हमारा नेगेटिव सर्किट के लिए। तो नेगेटिव सर्किट में आपको ये भी 12 वोल्ट अडेप्टर मिलेगा, यहाँ पे आपको कनेक्शन देंगे और यहाँ पे हमारा जो नेगेटिव सर्किट इसी तरह आपको दिखेगा। तो कनेक्शन कैसे करेंगे पहले आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे आपको पहले मिलेगा ये जो 12 वोल्ट सप्लाई, ये जो पावर सप्लाई, ये जो 220 वोल्ट एसी आएगा। उसके बाद आपको एक अडेप्टर चाहिए, आप ट्रांसफार्मर वाला पावर सर्किट भी बना सकते हो और ये आपको जो अडेप्टर वाला, ये अडेप्टर भी आप लेके बना सकते हो। ये 1 एम्पियर का, 2 एम्पियर का भी आता है। तो आप मान लो कि बड़ा वाला करते हो 4 एम्पियर, 8 एम्पियर, उसी हिसाब से आप, आपको जैसे तरह आपको चॉइस होगा कि मैं पावर सर्किट ट्रांसफार्मर लगाकर भी कर सकता हूँ और ये आप अडेप्टर लगाकर भी कर सकता हूँ। तो पावर सप्लाई देना पड़ेगा हमको 12 वोल्ट डीसी। तो 12 वोल्ट डीसी का जो पावर सप्लाई देंगे यहाँ पे, यहाँ पे देखो इसका जो, अ, 5 Run Ckt हो गया। 5 Run Ckt का ये कैपेसिटर साइड आपको मिलेगा, ये जो नेगेटिव कनेक्शन यहाँ पे अच्छे से देखो, कैपेसिटर साइड में जो टर्मिनल दिखेगा ये माइनस दिखा हुआ है कैपेसिटर का, तो इसका जो यहाँ पे जो दिख रही है इसका नेगेटिव इनपुट होगा। जो टू हमें 12 वोल्ट डीसी सप्लाई देंगे, यहाँ पे हमारा नेगेटिव को नेगेटिव के साथ कनेक्शन कर देंगे। ये 5 Run Ckt को नेगेटिव कनेक्शन चला गया। उसके बाद पा-, जो अडेप्टर का पॉजिटिव सप्लाई, इसी पॉजिटिव सप्लाई यहाँ पे डायोड का जो देखिए ब्लैक कलर जो टर्मिनल होता है, ये जो इनपुट होगा, इसका इनपुट के साथ हम पॉजिटिव सप्लाई देंगे ये अडेप्टर से, और हमारा पावर सप्लाई के मदद से हमको ये 5 Run Ckt में कनेक्शन कर दिया हूँ। और वैसे तरह नेगेटिव सर्किट का भी वैसे ही कनेक्शन होगा, नेगेटिव को नेगेटिव के साथ कर दूंगा और पॉजिटिव को पॉजिटिव के साथ कनेक्शन कर दूंगा। ये मेरा नेगेटिव सर्किट है और ये मेरा पॉजिटिव सर्किट है। तो उसके बाद हम उसका जो आउटपुट ये वाला होता है फाइव पा-, पाँच, पांच जो चैनल यहाँ पे मिलता है आपको, उसका कनेक्शन कैसे करेंगे। तो एक बात ध्यान देना होगा आपको, 5 Run Ckt आपको ऐसे तरह पकड़ेंगे, ये जो दिख रही है ये इनपुट सप्लाई यहाँ पे जो दिखेगा ऊपर की तरह देखा कर ऐसे तरह आपको पकड़ना होगा। पकड़ने के बाद आपको जो सप्लाई यहाँ पे दिया गया, यहाँ पे आपको 5 जो लाइन दिख रही है इसका आउटपुट होता है। तो उसी 5 लाइन को आपको कैसे पता चल गया कि ये हमारा कैसे तरह फंक्शन हो रहा है, मतलब ये जो 1 2 3 4 5 ऐसे करके रनिंग होता है, तो किस साइड को किस साइड तक तरफ जा रहा है आप, आपको मालूम नहीं होगा। तो आप कैसे चलेंगे, ऐसे तरह आप पकड़ेंगे ये जो सर्किट को, तो हमारा जो, जो भी 5 Run Ckt होता है वो रनिंग कैसे तरह होता है, ये एक नंबर वाला होता है, ये 1 2 3 4 5 जो भी लाइट हम कनेक्शन करेंगे वो कैसे तरह रनिंग होगा, इस दाएं तरफ से बाएं तरफ तक रनिंग होगा। जो भी कनेक्शन करेंगे पहला वाला पार्ट ये 1 नंबर होगा, दाएं तरफ से 1 नंबर, फिर से दी नंबर, ये तीन नंबर, चार नंबर, पांच नंबर, ऐसे तरह रनिंग होगा। मतलब यहाँ पे देखिए सर्किट में ऐसे तरह रखा हूँ, यहाँ पे जो एरो मार्क दिया हुआ हूँ ये मेरा एक नंबर चैनल, दो नंबर चैनल, तीन नंबर, चार नंबर, पांच नंबर, इसी तरह ये एक दो तीन चार पांच, फिर से एक दो तीन चार पांच, ऐसे तरह रनिंग होगा। ये पॉजिटिव सर्किट हो या नेगेटिव सर्किट हो, जो भी सर्किट हो, जो रनिंग होगा दाएं तरफ से बाएं तरफ तक रनिंग होगा, एक दो तीन चार, ये चला गया। इसके बाद पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, उसके बाद आया इसका कनेक्शन। कनेक्शन कैसे करेंगे आपको देखा होगा। तो देखिए ये जो हमारा एक एलईडी है, ये यहाँ पे देखो, ये हमारा एक एलईडी है। मैं एलईडी भी टेस्टिंग करके आपको दिखाऊंगा कनेक्शन के साथ। तो ये जो एलईडी हम देंगे, जो भी सप्लाई देंगे, ये एलईडी हो गया, और ये हमारा बारह वोल्ट का जो आता है, ये जो एलईडी, ये भी एक तरह पे आता है बारह वोल्ट का एलईडी। तो इसका एक पॉजिटिव रहता है और नेगेटिव रहता है। यहाँ पे जो हम कनेक्शन करेंगे अच्छे से देखो, ये तो पांच चैनल हो गया, हमारे पास एक ही लाइट है। तो आप पांच चैनल लगाएंगे, पांच लाइट लगाएंगे तो वो भी कनेक्शन करके दिखाऊंगा। और यहाँ पे डेमो के लिए मैं एक ही एलईडी लगाकर आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे कैसे तरह रनिंग होगा, पॉजिटिव के बात कर रहा हूँ। तो हमारा जो एलईडी है, तो मैं पहले ही यहाँ पे एलईडी का एक डायग्राम कर देता हूँ, दोनों साइड वाइज पॉजिटिव और नेगेटिव का एलईडी का कनेक्शन पहले मैं डायग्राम के साथ कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये जो एलईडी का मैं कनेक्शन कर चुका हूँ, थोड़ा जूम कर देता हूँ मैं तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे देखो, ये जो 5 Run Ckt चला गया, ये पॉजिटिव के साइड में पांच एलईडी लगाऊं, एक दो तीन चार पांच करके ऐसे तरह। तो इसका जो बड़ा वाला टर्मिनल होता है एलईडी का, ये इसका पॉजिटिव साइड होगा। इस साइड जो भी ये बाएं तरफ जो भी ये जो पॉजिटिव सर्किट का जो एलईडी में बात कर रहा हूँ, बाएं तरफ जो भी टर्मिनल है मेरा पॉजिटिव टर्मिनल, पॉजिटिव टर्मिनल, ये सभी का पॉजिटिव टर्मिनल। और दाएं तरफ जो भी लाइट का जो टर्मिनल आप देख रही है, छोटा छोटा जो दिख रहा है, ये हमारा नेगेटिव टर्मिनल। तो ये दाएं, दाएं तरफ जो भी टर्मिनल है हमारा नेगेटिव टर्मिनल। और यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, ये जो नीचे वाला जो आपको दिख रही है नेगेटिव सर्किट, नेगेटिव सर्किट का जो एलईडी मैं यूज कर रहा हूँ यहाँ पे, इसका ई साइड मान लो बाएं तरफ साइड में जो एलईडी लगा हुआ है, इसका बाएं तरफ जो छोटा छोटा दिख रही है, तो बाएं तरफ मेरा ने-, सभी का नेगेटिव कनेक्शन हो गया और दाएं तरफ हमारा पॉजिटिव साइड हो गया। एलईडी का सभी टर्मिनल का पॉजिटिव साइड, ये मेरा नेगेटिव साइड। कनेक्शन कैसे करेंगे अच्छे से देखो यहाँ पे। तो यहाँ पे पॉजिटिव सर्किट का मतलब क्या होता है, हम जो एलईडी यूज करेंगे उसका पांच एलईडी हम लेंगे, कहीं मतलब इसका यहाँ पे जो पांच हमारा जो चैनल आएगा, आउटपुट आएगा इसका पांच चैनल वाला, तो हम पांच एलईडी इसको लेना पड़ेगा। तो पांच एलईडी का एक कॉमन टर्मिनल होगा, तो कॉमन टर्मिनल एक निकलेगा और पांच दूसरे अलग अलग करके टर्मिनल निकलेगा। मतलब पांच एलईडी हम लेंगे, उसका एक कॉमन लेंगे, कॉमन लेने के बाद और उसका जो सभी एलईडी का एक एक करके पांच टर्मिनल बचा होगा, तो उसी पांच टर्मिनल आपको अलग अलग से करके रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या करना होगा, ये जो पॉजिटिव सर्किट आप देख रही है, पॉजिटिव सर्किट में आपको यहाँ पे कॉमन लेना पड़ेगा, नेगेटिव साइड को हमारा कॉमन लेना पड़ेगा।
तो नेगेटिव जो लोड का जो कॉमन लोड यहाँ पे लिखा देता हूँ, negative common on load, load side का हम जो देंगे नेगेटिव साइड हमारा कॉमन रहेगा। और इसका जो नेगेटिव सर्किट होगा, नेगेटिव सर्किट का पॉजिटिव पार्ट हमारा लोड का हमारा पॉजिटिव होगा, ये हमारा कॉमन होगा। समझ गए आपके? तो यहाँ पे देखो अच्छे से, पॉजिटिव सर्किट में हमारा जो लोड साइड होगा, लोड साइड का हमारा नेगेटिव टर्मिनल जो भी निकलेगा ये कॉमन होगा, मतलब कि एक ही कनेक्शन रहेगा, शॉर्ट होके एक ही टर्मिनल निकलेगा। और यहाँ पे जो नेगेटिव सर्किट में आपको पॉजिटिव जो लोड का जो पॉजिटिव टर्मिनल होगा सभी का हमारा कॉमन रह जाएगा। इसी तरह आपको कनेक्शन करना होगा। मैं फिर से आपको डायग्राम के साथ में आपको बता देता हूँ, आपको फंडा क्लियर आपको कर देता हूँ, क्योंकि ये जो 5 Run Ckt का बेसिक चीज आपको मालूम होना चाहिए। ये आपका डिटेल्स पता कर लेंगे तो आपको खुद ही आपका आइडिया के हिसाब से आप जो भी सर्किट आप कैसे तरह रनिंग करेंगे और कहाँ पे कैसे तरह कनेक्शन करेंगे आपको समझ में आ जाएगा अच्छी तरह से। ये सर्किट आपको खुद मालूम हो जाएगा तो आप खुद का आइडिया में आप कुछ भी सर्किट मतलब कुछ भी लाइट बना सकते हो, डेकोरेटिव लाइट। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होता है, नेगेटिव कॉमन होगा। तो पॉजिटिव सर्किट का बात कर रहा हूँ, पॉजिटिव सर्किट में नेगेटिव आपका कॉमन रहेगा एलईडी का। तो ये एलईडी का नेगेटिव पार्ट, ये देखिए ये नेगेटिव कॉमन रहेगा, इसका नेगेटिव, इसका नेगेटिव, इसका नेगेटिव को मैं कॉमन कर दिया हूँ। अच्छे से देखो, ये एक टर्मिनल हमारा निकल गया, नेगेटिव कॉमन निकल गया। यहाँ पे जो हमारा टर्मिनल है नेगेटिव आ गया। तो उसके बाद आया इसका पॉजिटिव साइड, एलईडी का जो पॉजिटिव साइड आया तो एक एक करके हमारा आउटपुट निकल रहा है। तो ये जो हमारा एक नंबर चैनल होगा, ये मेरा ये जो यहाँ नीचे से आप गिनेंगे 1 2 3 4 5 करके, तो ये मेरा पॉजिटिव के साथ कनेक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ एलईडी, यहाँ पे आपको रजिस्टर भी देना पड़ेगा। मैं यहाँ पे ये तो मेरा 12 वोल्ट का एक मतलब लाइट है, ये इसका रजिस्टर का कोई जरूरत नहीं, किसका इसका अंदर ही रजिस्टर दिया हुआ है, डायरेक्ट मैं 12 वोल्ट में लगा दूंगा ये चलेगा, इसके लिए कोई जरूरत नहीं। मैं इस तरीके उसको कनेक्शन बता रहा हूँ, उसी हिसाब से कितना एलईडी देंगे, कितना रजिस्टर कैलकुलेशन करेंगे, तो उसके बाद मैं बाद में बताऊंगा। मैं फिर इससे कनेक्शन सिर्फ बता देता हूँ। ये एक नंबर चैनल के साथ एक नंबर एलईडी, दो नंबर चैनल के साथ दो नंबर एलईडी का पॉजिटिव साथ कनेक्शन हो गया, तीन नंबर एलईडी का पॉजिटिव के साथ आ, तीन नंबर चैनल कनेक्शन हो गया, चार नंबर जो एलईडी का पॉजिटिव के साथ चार नंबर चैनल कनेक्शन हो गया, पांच नंबर एलईडी का कनेक्शन के साथ पॉजिटिव के साथ ये हमारा पांच नंबर चैनल कनेक्शन हो गया। देखिए सर्किट हमारा कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो बचा हुआ ये हमारा नेगेटिव टर्मिनल होगा, ये नेगेटिव को ये जो 12 वोल्ट डीसी हम देते हैं इसका नेगेटिव के साथ डायरेक्ट हम कनेक्शन कर देंगे। अच्छे से देखो यहाँ पे, यहाँ पे हमारा भी इन चला गया और सर्किट का नेगेटिव गया और मेरा अडाप्टर का जो नेगेटिव यहाँ पे आ गया और इसका जो कॉमन हो गया ये नेगेटिव कनेक्शन हो गया, एक सर्किट कंप्लीट हो गया। उसके बाद इसका जो पॉजिटिव आया, इसका जो पॉजिटिव सर्किट, सर्किट का अंदर चला गया, इसका आउटपुट जो निकलेगा हमारा लोड के साथ रहेगा। तो उसके बाद ये हमारा पॉजिटिव का पॉजिटिव सर्किट का कनेक्शन ऐसे तरह आपको दिखेगा। ये पॉजिटिव के बाद चला गया पॉजिटिव सर्किट का, उसके बाद आया नेगेटिव सर्किट। नेगेटिव सर्किट को कैसे कनेक्शन करेंगे, ठीक वैसे तरह हमारे यहाँ पे एलईडी क्या रहता था, ये हमारा मैं राइट साइड के लिखा था नेगेटिव और लेफ्ट साइड लिखा था पॉजिटिव। यहाँ पे क्या लिखा है, नेगेटिव सर्किट में हमारा पॉजिटिव साइड कॉमन रहेगा। यहाँ पे मैं नेगेटिव को कॉमन किया था और यहाँ पे मैं पॉजिटिव को कॉमन करेगा। जो भी हम लोड देंगे उसका, उसका भी यहाँ पे भी फाइव पाँच हमारा लोड लगे, लोड लगेगा, तो उसी हिसाब से हम पॉजिटिव को कॉमन करेंगे। तो यहाँ पे जो पॉजिटिव आया, ये देखिए एलईडी का पॉजिटिव, मैं दूसरे कलर के कलर के मदद से आपको बता देता हूँ। ये जो इसका पॉजिटिव आया, इसको पॉजिटिव, इसका पॉजिटिव, इसका पॉजिटिव और इसका पॉजिटिव, इसका पॉजिटिव, तो इस सभी पॉजिटिव का मैं शॉर्ट कर दूंगा, एक कर दूंगा। तो इसका पॉजिटिव जो आ गया, यहाँ पे मैं एक आउटपुट निकल दूंगा, क्योंकि मेरा पॉजिटिव कॉमन रहेगा। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा पॉजिटिव जो भी लोड रहेगा इसका पॉजिटिव साइड को मैं कॉमन कर दूंगा। कॉमन कर देने के बाद बचा हुआ हमारा जो नेगेटिव पार्ट हो गया, वैसे भी यहाँ पे भी जो रनिंग होगा एक दो तीन चार पाँच ऐसे करके, एक दो तीन चार पाँच करके ऐसे रहेगा। तो इसका क्या होगा, ये जो नेगेटिव, ये जो सर्किट का आउटपुट निकलेगा नेगेटिव, मतलब नेगेटिव वोल्टेज का आउटपुट निकलेगा। ये जो हमारा लोड आएगा, एक नंबर एलईडी का जो नेगेटिव लोड आएगा, ये एक नंबर चैनल के साथ कनेक्शन हो गया। दो दो नंबर एलईडी का जो नेगेटिव पार्ट आएगा, ये दो नंबर चैनल के साथ, तीन नंबर एलईडी का नेगेटिव तीन नंबर के साथ, चार नंबर एलईडी का नेगेटिव चार नंबर के साथ, और ये बचा हुआ पांच नंबर। कनेक्शन आपको पता हो गया। उसके बाद यहाँ पे क्या होता था, नेगेटिव कॉमन कर देने के बाद डायरेक्ट हम यहाँ पे नेगेटिव के साथ कनेक्शन कर देते और ये हमारा सर्किट में आउटपुट निकलता है, पॉजिटिव सर्किट आउटपुट निकलता था। तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो पॉजिटिव हमारा जो कॉमन हो गया, ये हमारा डायरेक्ट ये पॉजिटिव के साथ कनेक्शन हो जाएगा। ये हमारा सर्किट कंप्लीट हो गया। यहाँ पे अच्छे से देखो, ये जो पॉजिटिव सर्किट और नेगेटिव सर्किट हो गया। पॉजिटिव सर्किट का क्या होगा, नेगेटिव कॉमन होगा, लोड का जो नेगेटिव कॉमन होगा नेगेटिव के साथ कनेक्शन हो जाएगा, और उसका जो बचा हुआ पॉजिटिव पार्ट आएगा एक एक करके हमारे चैनल के साथ कनेक्शन रहेगा। अच्छे से समझ में आ गया। नेगेटिव सर्किट में क्या होगा, पॉजिटिव हमारा कॉमन लोड, जो लोड का साइड जो पॉजिटिव साइड वो उसका हमारा कॉमन हो जाएगा, ये कॉमन हो गया। कॉमन हो जाने के बाद ये पॉजिटिव के साथ डायरेक्ट कनेक्शन हो गया, और इसका जो नेगेटिव सर्किट का जो आउटपुट निकलेगा, नेगेटिव जो चैनल आएगा तो नेगेटिव के साथ हमारा लोड का जो नेगेटिव एक एक करके कनेक्शन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे जो कनेक्शन करेंगे अच्छे से देखना होगा कि हमारा जो एलईडी जैसे तरह हम डेकोरेशन करेंगे एक दो तीन चार पाँच इस तरह हमारा रनिंग होगा, तो उसी हिसाब से आपको कनेक्शन करना पड़ेगा कि हमारा एक नंबर चैनल में एक फंक्शन आएगा, दो नंबर तीन नंबर चार नंबर, ऐसे तरह सीरियली आपको कनेक्शन करना पड़ेगा। ये चला गया हमारा 5 Run Ckt का थियोरिटिकली कनेक्शन। प्रैक्टिकली कैसे करेंगे, प्रैक्टिकल भी ऐसे तरह कनेक्शन होगा, तो मैं प्रैक्टिकल भी करके आपको दिखा जाता हूँ। तो दोस्तों वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, मैं आपको धीरे धीरे करके भी बता रहा हूँ, आपको आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से। तो आपको स्किप करके भी देख सकते हो वीडियो को, आपका मर्जी।
आप अच्छे से नहीं समझ पाएंगे तो मेरा कोई गलती भी नहीं है। तो मैं आपको एक एक करके, एक बाई एक करके मैं कनेक्शन बता रहा हूँ। तो दोस्तों इसका प्रैक्टिकली कनेक्शन करेंगे, कैसे तरह कनेक्शन हो रहा है, तो टेस्टिंग करके भी दिखाऊंगा। और यहाँ पे जो दोनों सर्किट अब दिखाऊं मैं, इसका मैं पॉजिटिव सर्किट का बात क्या हूँ और नेगेटिव सर्किट का बात क्या हूँ, तो इसको मैं क्यों बोल रहा हूँ और कैसे तरह उसका कनेक्शन करेंगे और कैसे तरह पहचानेंगे। मान लो कि हम मार्केट में जाकर इसको खरीदेंगे तो कैसे तरह पहचानेंगे कि ये मेरा पॉजिटिव सर्किट है और नेगेटिव सर्किट है। और दोस्तों और एक बात बताना चाहता हूँ, ये दोनों सर्किट का काम ही एक है। मतलब ये मेरा जो 1 2 3 4 5 ऐसे तरह रनिंग होगा, पॉजिटिव सर्किट भी ऐसे तरह रनिंग होगा, नेगेटिव सर्किट भी ऐसे तरह रनिंग होगा। लेकिन इसका फर्क क्या है, इसका कनेक्शन। यहाँ पे हमारा नेगेटिव हमारा कॉमन रहेगा और नेगेटिव सर्किट में पॉजिटिव कॉमन रहेगा। इसका कनेक्शन सिर्फ फर्क है, लेकिन हमारा काम जो करेगा सेम ही काम करेगा, सेम ही वोल्टेज सप्लाई जाएगा, सेम ही आउटपुट निकलेगा, किंतु इसका टर्मिनल सिर्फ चेंज हो, चेंज होगा कनेक्शन के लिए। तो मैं इसको प्रैक्टिकली आप साथ आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों प्रैक्टिकली के साथ मैं बता देता हूँ, ये जो हमारा, मैं यहाँ पे पावर सर्किट यूज नहीं किया हूँ, यहाँ पे मैं कर रहा हूँ ये जो अडेप्टर 12 वोल्ट, ये मैं देखिए अच्छे से 12 वोल्ट 1 एम्पियर का मैं अडेप्टर यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। अच्छे से देखो, देखिए 12 वोल्ट 1 एम्पियर का मैं अडेप्टर यूज कर रहा हूँ। तो इसका टर्मिनल मैं खोल कर रखा हूँ, मेरा पॉजिटिव साइड ये हो गया और ये एक नेगेटिव सर्किट हो गया। तो यहाँ पे कनेक्शन कैसे करेंगे अच्छे से देखो, पहले मैं टेस्ट कर देता हूँ ये हमारा अडेप्टर ठीक काम कर रहा है या नहीं। मैं पॉजिटिव के साथ पॉजिटिव और नेगेटिव से नेगेटिव कनेक्शन कर ये लाइट ग्लो कर रहा है, तो हमारा काम कर रहा है। तो उसके बाद क्या करेंगे, हमें एलईडी को देकर लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए एक एलईडी, एलईडी का ऊपर तो मैं वीडियो डाल चुका हूँ Series light का ऊपर, तो उसी साइड में एलईडी का ऊपर वीडियो डाल चुका हूँ। तो यहाँ पे फिर से एक बार देख लीजिए, ये एलईडी का एक होता है, यहाँ पे नीचे से देखो, नीचे से आपको दिखेगा दो एलईडी लिखा निकल रहा है इसका लीड। तो इसका अंदर आपको कांच का अंदर देखिए यहाँ पे दो प्लेट दिखा रहा है, एक बड़ा वाला एक प्लेट दिखेगा आपको और एक छोटा वाला दिखेगा। अच्छे से देखो यहाँ पे एक बड़ा वाला दिखेगा और एक छोटा वाला दिखेगा। तो बड़ा वाला साइड जो दिखेगा आपको, ये जो लेफ्ट साइड है हमारा बड़ा वाला टर्मिनल होता है, सॉरी ये देखो, ये जो बड़ा वाला पार्ट आप दिख रही है ये हमारा लेफ्ट साइड होगा और राइट साइड आपका छोटा वाला दिख रही है। अंदर से देखो आपको अंदर का जो कांच का अंदर जो आपको एल्यूमिनियम प्लेट जिस तरह दिख रही है उसका बाद मैं कर रहा हूँ। तो यहाँ पे हमारा नेगेटिव आपको पहचाना होगा। मान लो कि हमारा लीड हमारा कट गया है, तो लीड को आपको देखकर भी पहचाना सकते हो कि यहाँ पे जो बड़ा वाला होता है हमारा पॉजिटिव और छोटा वाला होता है हमारा नेगेटिव। तो मान लो कि हमारा लीड इसका टूट गया है, आपको पता नहीं चलेगा कि ये हमारा लीड कहाँ गया, और ये जो मान लो कि एक सामान में कट गया होगा, आपको कैसे पहचानेंगे। तो इसलिए इसका अंदर देखिए अच्छे से, ये जो बड़ा वाला जो पार्ट होता है हमारा नेगेटिव और छोटा वाला होता है इसका पॉजिटिव। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, देखिए यहाँ पे मैं रजिस्टर लगाकर ये मैं टेस्टिंग करने के लिए रखा हूँ। तो दोनों एलईडी यहाँ पे लिया हूँ, दोनों एलईडी इसलिए लिया हूँ देखिए अच्छे से, यहाँ पे जो इसका पॉजिटिव दिया है एलईडी का एक पॉजिटिव के साथ मैं वन के का रजिस्टर यूज कर रहा हूँ, क्योंकि मैं 12 वोल्ट यहाँ पे लगा रखा हूँ, तो एक एलईडी लगाऊंगा तो अप्रोक्सीमेटली मैं वन के के आसपास लगाऊंगा तो मेरा एलईडी ठीक से ग्लो करेगा।
और इस सेम ही कनेक्शन यहाँ पे करूँगा, ये जो दूसरा वाला एलईडी में लगाऊँगा। तो इसका पॉजिटिव साइड में मैं रजिस्टर लगाऊँ, नेगेटिव साइड में एक तार कनेक्शन कर रहा हूँ। तो यहाँ पे कैसे तरह टेस्ट करेंगे, तो देखिए ये जो है हमारा नेगेटिव Ckt। तो पहले मैं नेगेटिव, नेगेटिव Ckt का बात कर रहा हूँ। तो नेगेटिव Ckt का कनेक्शन कैसे हम कैसे पहचानेंगे, पहले ही Ckt का पहचानेंगे कैसे, अच्छे से देखो। तो बहुत सारा टाइप का मार्केट में नेगेटिव Ckt आता है, पॉजिटिव Ckt आता है। तो क्या होता है ना, तो बहुत सारा कंपनी जो तैयार करती है जो Ckt को, बहुत सारा कंपनी तैयार करते हैं वो डिफरेंट टाइप का आईसी भी लगाते हैं। लाइट ये जो रनिंग आईसी सेम होगा, यहाँ पे जो यूज करते हैं आईसी ये भी काफी तरह से अलग सा होता है, उसका कनेक्शन वगैरह भी कुछ अलग सा होता है। तो काम एक ही करेगा हम लोग, लेकिन कनेक्शन थोड़ा एफर्ट सेफर्ट करके वो कर देते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारा टाइप का आता है। तो मेनली हम क्या होता है ना, आप नेगेटिव Ckt कैसे चिन्हेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है पॉजिटिव Ckt, यहाँ पे देखिए कॉमन एनर्जी सी ए लिखा हुआ है, वो जो लिख कर देते हैं लोग, एक पॉजिटिव लिखा हुआ है और नेगेटिव लिखा हुआ है, इसको देखकर भी आप चिन्ह सकते हो और बहुत सारा टाइप के आप उसको चुन सकते हो। तो यहाँ पे देखिए एक ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, अच्छे से देखो, ये जो हमारा ट्रांजिस्टर होता है इसका जो लिखा हुआ पार्ट एक रहता है, ये जो लिखा हुआ है क्या लिखा हुआ है, B C five four seven लिखा हुआ है। अच्छे से देखो, ये जो B C five four seven का एक ट्रांजिस्टर यहाँ पे यूज होता है। तो ये जो B C five four seven का एक कटिंग वाला जो साइड होता है ट्रांजिस्टर का, देखो एक चेप्टा वाला जो होता है, ये जो राउंड वाला एक साइड होता है और एक कटिंग वाला होता है। कटिंग वाला साइड में हमारा लिखा रहता है कि ये B C five four seven या फाइव फोर एट जो भी लिखा हुआ है ये इस साइड लिखा हुआ है। तो ये जो राउंड वाला साइड है इसको छोड़ दीजिए और जो प्लेन वाला Ckt ये जो कटिंग हुआ है, कटिंग वाला साइड आपको दाएँ तरफ रहेगा। नेगेटिव Ckt में ये जो, अ, ट्रांजिस्टर रहेगा दाएँ तरफ रहेगा और पॉजिटिव Ckt में ये जो कटिंग आएगा बाएँ तरफ रहेगा। अच्छे से देखो, ये जो कटिंग आप देख रही है, ये कटिंग जो देख रही है दाएँ तरफ लिखा है, ये जो कटिंग आप देख रही है बाएँ तरफ लिखा है। अच्छे से देखो, ये जो बाएँ तरफ ये कटिंग लिखा है, क्योंकि ये जो, जो लिखा हुआ है ये बाएँ तरफ लिखा है और ये दाहिने तरफ ये जो, अ, नेगेटिव Ckt का, अ, जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। और दोस्तों यहाँ पे जो, अ, आईसी यूज होता है ऐसे तरह भी आप चुन सकते हो, ये जो पॉजिटिव और नेगेटिव Ckt अच्छे से आपको यहाँ पे ध्यान देकर लिखना पड़ेगा। दाहिने तरफ आपको ये रहेगा ट्रांजिस्टर का कटिंग साइड और बाएँ तरफ आपको ये रहेगा पॉजिटिव Ckt का, ये नेगेटिव Ckt का, ये पॉजिटिव Ckt का। और एक बात दोस्तों, यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर यूज होता है, ये दूसरा वाला जो ट्रांजिस्टर, ये जो आईसी इसको बोलते हैं, ये जो ट्रांजिस्टर यूज होता है इसका एक नंबरिंग रहता है। अच्छे से देखो यहाँ पे इसका नंबर क्या है, ये जो मेरा पॉजिटिव Ckt का पॉजिटिव Ckt यहाँ पे आपको दिखा होगा two N six one zero seven G, two N six one zero seven G इसका जो पॉजिटिव Ckt का आईसी नंबर, और इसका नीचे लिखा हुआ है zero Q one seven six इसका आईसी नंबर होता है। और ये जो पॉजिटिव Ckt का आईसी नंबर और नेगेटिव Ckt का आईसी नंबर होता है two N Two N six two nine two, यहाँ पे इसका नेगेटिव सर्किट का जो जो आईसी का नाम होता है। और यहाँ पे जो इसका मिलेगा नीचे वाला जो side C Q one nine zero nine वाला जो आपको दिखेगा ये आपका नेगेटिव, और सिक्स वन ज़ीरो सेवन वाला जो दिखेगा ये हमारा पॉजिटिव सर्किट का आईसी का नंबर। ऐसे तरह भी आप चुन सकते हो। तो ये इसका इसका ऊपर भी इसका भी एक अलग सा वाला सर्किट जो आईसी आता है, दूसरा वाला भी एक सर्किट आता है। तो दूसरा वाला जो सर्किट आता है उसमें जो आईसी लगा हुआ है वो दूसरा वाला नंबर का भी आईसी लगा रखा है, काम ही एक होगा, दूसरा वाला नंबर का भी आईसी लगा हुआ है। तो इस ऐसे तरह भी आप चुन सकते हो। और इसको प्रैक्टिकली कैसे देखेंगे, आप एक एलईडी ले जाएंगे, ये जो 5 Run Ckt आप लगाएंगे मार्केट में, आपको वो दुकानी में वो आप पूछ लेंगे कि हमारा पॉजिटिव सर्किट चाहिए और नेगेटिव सर्किट चाहिए, उसी हिसाब से आप ऐसे तरह देख के भी ले सकते हो, वो दुकानी भी आपको दे देगा। तो मैं प्रैक्टिकली आपको कैसे चुनेंगे मैं आपको उसके बारे में बता देता हूँ। तो ये देखिए मेरा ये सप्लाई दूंगा यहाँ पे, ये मेरा नेगेटिव का बात कर रहा हूँ, नेगेटिव नेगेटिव को डायोड के साथ मैं इसका पॉजिटिव सप्लाई दे दूंगा। यहाँ पे देखो, तो ये मैं पॉजिटिव के साथ पॉजिटिव को कनेक्शन कर दिया, और यहाँ पे नेगेटिव जो यहाँ पे है तो नेगेटिव को नेगेटिव के साथ कनेक्शन कर दूंगा। तो मैं टेम्परेरी के लिए यहाँ पे कनेक्शन कर रहा हूँ आपको दिखाने के लिए। तो परमानेंट आपको सोल्डरिंग आयरन मदद से भी आप कनेक्शन कर सकते हो। ये देखिए यहाँ पे जो हमारा आउटपुट निकलेगा 12 वोल्ट आउटपुट निकलेगा, 12 वोल्ट डीसी का आउटपुट निकलेगा, क्योंकि मैं जो इनपुट दे रहा हूँ 12 वोल्ट, आपको जहां पे भी देंगे इसका 12 वोल्ट आउटपुट देंगे, 12 वोल्ट में ज्यादा हो जाएगा ये हमारा आईसी कट जाएगा, क्योंकि हमारा आईसी जो फंक्शन हो रहा है 12 वोल्ट में फंक्शन हो रहा है। तो देखिए मैं यहाँ पे सप्लाई दे दूंगा, तो यहाँ पे मैं पावर सप्लाई ऑन कर दूंगा। अच्छे से इसका कनेक्शन देखिए, ये पॉजिटिव को पॉजिटिव और नेगेटिव के साथ नेगेटिव कनेक्शन कर दिया हूँ, और यहाँ पे आउटपुट यहाँ पे सप्लाई दे दूंगा। सप्लाई दे दिया हूँ तो यहाँ पे कुछ इंडिकेटर नहीं दिखेगा कि हमारा इसका अंदर पावर सप्लाई चला गया है। तो इसका आपको क्या करना होगा, नेगेटिव के सर्किट आप कैसे चिन्हेंगे, तो यहाँ पे जो एलईडी लगा लगा रखा हूं मैं, इसका पॉजिटिव के साथ मैं रजिस्टर लगाऊं और नेगेटिव को नेगे, नेगेटिव को मैं इसका एक तार कनेक्शन कराऊं। यहाँ पे मैं क्या बोला, नेगेटिव सर्किट में पॉजिटिव हमारा कॉमन होएगा, कॉम मतलब कॉमन लोड होएगा, लोड लोड का साइड हमारा पॉजिटिव साइड हमारा कॉमन रहेगा, जो कॉमन पार्ट होगा ये हमारा ये वाला साइड। ये सभी एलईडी हम मान लो कि 5 एलईडी लगाएंगे, उसका नेगेटिव साइड ये है, तो नेगेटिव साइड को हम इस साइड देंगे। अच्छे से देखो, फिर से एक बार बता देता हूँ, इसका पॉजिटिव जो लोड होगा, सभी एलईडी का रजिस्टर साइड हमारा पॉजिटिव लोड है, पॉजिटिव साइड को हम कॉमन कर देंगे। ऐसे तरह हम देख लेंगे तो इसका सभी का पॉजिटिव इस साइड रहेगा, तो इस साइड का कॉमन जाएगा, पॉजिटिव के साथ कनेक्शन रहेगा। ये देखिए मैं पॉजिटिव साइड इस साइड दे रहा हूँ, ये देखिए मैं पॉजिटिव को यहाँ पे थोड़ा पकड़ के भी रखा हूँ। रख देने के बाद यहाँ पे जो एक एक टर्मिनल दूंगा मैं, मान लो कि एक नंबर एलईडी यहाँ पे लगाऊं, तो एक नंबर एलईडी लगाऊंगा तो देखिए यहाँ पे हमारा ग्लो करेगा। ये देखिए अच्छे से ये जो एलईडी हमारा ग्लो कर रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा इसका पोटेंशियोमीटर को हम चेंज करेंगे, तो रन भी करेगा अच्छे से। तो इसी तरह ये रन कर रहा है। इसको पॉजिटिव को पॉजिटिव और नेगेटिव को नेगेटिव साथ कनेक्शन कर रहा हूँ। ये वाला एलईडी अभी लगा सकते हो। मैं इस एलईडी को लगा कर भी आपको दिखा देता हूँ। इसको क्या होगा, नेगेटिव पॉजिटिव हमारा कॉमन हो गया, नेगेटिव को नेगेटिव चैनल निकलेगा। देखिए ये हमारा एलईडी चल रहा है, अच्छे से देखो ये चल रहा है। तो यहाँ पे क्या होता है, ये पोटेंशियोमीटर को थोड़ा कम कर देंगे तो उसका फंक्शन थोड़ा कम हो जाएगा। इसी तरह हमारा रनिंग हो रहा है। तो ये हमारा नेगेटिव सर्किट। मान लो कि यहाँ पे हम इसका टर्मिनल चेंज कर देंगे, इसका नेगेटिव को नेगेटिव यहाँ पे कॉमन कर देंगे और पॉजिटिव को पॉजिटिव के साथ कॉमन कर देंगे, ये नहीं जलेगा। अच्छे से देखो यहाँ पे नहीं जलेगा ये लाइट। तो जैसे तरह इसका कनेक्शन कर रहा हूँ अच्छे से देखो, पॉजिटिव को पॉजिटिव, नेगेटिव को नेगेटिव सप्लाई देने के बाद आपको नेगेटिव को कॉमन कर, सॉरी इसका जो पॉजिटिव लोड को कॉमन करना होगा, तो ये पॉजिटिव को आप कॉमन के करके यहाँ पे कनेक्शन कर देंगे और इसका आउटपुट यहाँ पे लगेगा। देखिए इसका आउटपुट के साथ मेरा लोड का जो नेगेटिव कनेक्शन हो रहा है, तो इसलिए आपको मालूम करना पड़ेगा कि ये हमारा नेगेटिव सर्किट है। अच्छे से समझ में आ गया। हमारे जो लोड का पॉजिटिव को, जो पावर सप्लाई का पॉजिटिव के साथ कनेक्शन रहेगा, और यदि पॉजिटिव देखिए जो रेड कलर आप देख रही है तार, ये हमारा पॉजिटिव है, तो ये एलईडी का नेगेटिव, तो नेगेटिव हमारा लोड का साइड जो ट्रांजिस्टर का जो आउटपुट निकलेगा, तो इस साइड हमारा जो नेगेटिव कनेक्शन लगेगा, तो मान, हम मान लीजिए कि ये हमारा नेगेटिव सर्किट है। तो इसी तरह हमारा कनेक्शन रहेगा। और पॉजिटिव सर्किट कहते हो कैसे होगा, तो यहाँ पे भी मैं पहले से ही कनेक्शन करके रखा हूँ। ये देखिए इसका भी कनेक्शन कर देता हूँ पॉजिटिव सर्किट का। तो दोस्तों ये आ गया मेरा पॉजिटिव सर्किट। पॉजिटिव सर्किट में इसी तरह कनेक्शन कर रहा हूँ, देखिए अच्छे से। तो ये वाला जो है मेरा कनेक्शन हो गया, पॉजिटिव इनपुट दे गया, यहाँ पे जो कनेक्शन कर दिया हूँ पॉजिटिव साइड, और यहाँ पे मेरा नेगेटिव कनेक्शन। नेगेटिव कनेक्शन के बाद जो एलईडी यहाँ पे लगाऊं, यहाँ पे देखिए अच्छे से देखिए, यहाँ पे आपको कनेक्शन भी बहुत ही आसानी से पता चल गया, पता चल जाएगा कि देखिए इसका जो एलईडी का जो कॉमन टर्मिनल होता है ना, यहाँ पे क्या लिखा था पॉजिटिव सर्किट में हमारा नेगेटिव कॉमन होगा, लोड का जो नेगेटिव साइड कॉमन होगा, और इसका आउटपुट जो निकलेगा, जो 5 Run Ckt है जो आउटपुट निकलेगा हमारा पॉजिटिव, सॉरी इसका जो पॉजिटिव सप्लाई इसका आउटपुट निकलेगा। तो लोड जो हम देंगे उसका पॉजिटिव के साथ हमारा पॉजिटिव कनेक्शन रहेगा। तो यहाँ पे क्या कर रहा हूँ देखिए अच्छे से, ये जो एक एक करके एलईडी में लगा रखा हूँ एक एक चैनल में, तो यहाँ पे वन के रजिस्टर लगाकर एक दो तीन चार पाँच ऐसे करके रखा हूँ। जो blue green white yellow red, ये क्या होता है ना, ये जो सर्किट में क्या होता है, ये जो मेरा सर्किट में ये दो चैनल खराब हो चुका है, तो इसका रिपेयरिंग नहीं किया हूँ, इसलिए आपको तीनों चैनल आपको दिखेगा कैसे तरह रनिंग हो रहा है। तो यहाँ पे क्या होता है ना, तो ये देखिए मेरा जो एलईडी का एक कॉमन टर्मिनल में बात कर रहा था, बड़ा वाला जो प्लेट होता है, ये बड़ा वाला प्लेट के साथ इसका जो देखिए सभी का बड़ा वाला जो प्लेट होता है इसका कॉमन कर दिया हूँ। जो व्हाइट कलर आप देख रही है तार, तो इसका एक कॉमन टर्मिनल, इसका कॉमन नेगेटिव और इसका नेगेटिव, सभी का नेगेटिव के साथ कनेक्शन कर चुका हूँ। इसका जो कॉमन टर्मिनल यहाँ पे देखिए, इसका जो एडेप्टर के साथ मैं सर्किट के साथ कॉमन कर दिया हूँ उसी जो नेगेटिव को, और उसका नेगेटिव ये जो एलईडी का कॉमन टर्मिनल के साथ कनेक्शन कर दिया हूँ, और ये मेरा हो गया पॉजिटिव सर्किट। तो positive side positive side connection हो गया बाद ये जो आउटपुट निकलेगा हमारा पॉजिटिव, सभी एलईडी का पॉजिटिव के साथ एक एक करके कनेक्शन कर दिया हूँ। तो यहाँ पे मैं पावर सप्लाई दूंगा, तो अच्छे से देखो यहाँ पे पावर सप्लाई दे रहा हूँ, कैसे तरह रनिंग हो रहा है देखो अच्छे से। ये देखिए एक दो तीन, एक दो तीन ऐसे करके रनिंग हो रहा है, एक दो तीन। ये जो मेरे दो चैनल खराब हो चुका है तो ये थोड़ा शॉर्ट कर देंगे तो भी चलेगा। तो इसका ट्रांजिस्टर वगैरह कुछ खराब है, उसको मैं अभी लॉकडाउन के लिए भी माल नहीं आ रहा है, जो कंपोनेंट्स वगैरह आसानी नहीं हो रहा है आसान जाने के लिए। तो ये जो तीनों चैनल हमारा चल रहा है। तो ये जो पोटेंशियोमीटर का मैं बात कर रहा था, पोटेंशियोमीटर इसी तरह हम घुमाएंगे, ये दाहिने तरफ घुमाएंगे, देखिए इसका जो स्पीड ही जोर स्पीड हो रहा है ज्यादा, दाहिने तरफ घुमाएंगे तो ज्यादातर स्पीड हो रहा है। तो इसका बाएं तरफ घुमाएंगे उसका स्पीड कम हो रहा है, तो धीरे धीरे जल रनिंग हो रहा है, इस तरह ये रनिंग हो रहा है, देखिए अच्छे से। तो यहाँ पे भी हम इस साइड लगाएंगे तो इसका कॉमन टर्मिनल ये वाला, तो यहाँ पे मैं कनेक्शन कर देता हूँ। ये जो कॉमन वाला जो इस एलईडी का, तो नेगेटिव को इस कॉमन के साथ कनेक्शन कर रहा हूँ, ये कटिंग होके है। और यहाँ पे मैं थोड़ा ये देखिए जिस तरह ये ग्रीन कलर जो, जो भी टाइम जल रहा है ये तरह ये लाइट ग्लो कर रहा है। आप उसी हिसाब से आप केसिंग करके भी ये 5 Run Ckt आप लगा सकते हो। तो दोस्तों इसी तरह आप केसिंग लाइट बना सकते हो। जैसे तरह मैं देख रहा हूँ आपको, ये जो व्हाइट, ग्रीन, ब्लू, येलो और रेड कलर का जो जैसे तरह आपको देख रही है, जो केसिंग के लगाकर इसका अंदर एलईडी फिटिंग करके मैं आपको लाइट बनाकर भी आगे वीडियो में दिखाऊंगा। ऐसे तरह फिटिंग करके ऐसे तरह भी आप कनेक्शन कर सकते हो। तो इसी तरह आप एलईडी कैसे कनेक्शन करेंगे, यहाँ पे 6 एलईडी लगाऊं या 3 एलईडी लगाऊंगा, कैसे तरह चैनल का लगाऊंगा। तो और एक बात कहना भूल गया हूँ दोस्तों, ये और एक बात मैं भूल गया हूँ। यहाँ पे देखिए जो चैनल आप दिख रहे हैं ना, इसका आपको डाउट होगा कि यहाँ पे तो 12 वोल्ट निकल रहा है, तो इसी तरह हम कितना एलईडी लगा सकते हो। तो ज्यादातर मैं जितना भी काम कर रहा हूँ इसका ऊपर, तो मैं इसका ऊपर मैं 200 से 250 एलईडी में लगा रखा हूँ। तो जितना भी मैं बोर्ड फोर्ड लाइट जो वगैरह जो भी करते हो हम, तो यहाँ पे हमारे 200 से 250 बोर्ड हम एक ही चैनल में 200 से 250 के एलईडी लगा रखा हूँ। तो उसी चैनल से आपको टोटल चैनल में आपको 1000 एलईडी लगाना पड़ेगा। 200 200 करके आप 5 चैनल में 1000 एलईडी आप लगा सकते हो। तो इसका जितना एम्पियर देंगे, मान लीजिए हमारा एलईडी यहाँ पे थोड़ा ग्लो कर रहा है, ज्यादा लोड हो गया है, तो यहाँ पे आपको करंट भी आपको इसका जो टर्मिनल, इसका जो पावर सप्लाई होता है ना, इसको 1 एम्पियर में दिया हूँ, आप 2 एम्पियर दे सकते हो। और इसी तरह आप करके 1.5 एम्पियर 2 एम्पियर ऐसे करके आप लगा सकते हो। तो ज्यादा एम्पियर लगाएंगे तो उसी हिसाब से डायोड चेंज करना पड़ेगा और कैपेसिटर वगैरह भी कुछ चेंज करना पड़ेगा। तो आप 1 एम्पियर 2 एम्पियर पे आपका एलईडी जो सर्किट बहुत ही अच्छा ग्लो करेगा और उसका आउटपुट भी अच्छा निकलेगा। तो ये था हमारा इस वीडियो का जो मकसद था। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप इस सर्किट के बारे में कुछ नॉलेज आपको पा जाए होंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना। वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए। तो कुछ भी डाउट है इस सर्किट का ऊपर तो मैं, मेरे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं उसका प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए भी और एक वीडियो डालूँगा, कोशिश करूँगा आपको समझने के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वाला वीडियो में। तो दोस्तों चैनल को अभी तो Subscribe नहीं किया है तो चैनल को पहले Subscribe कर दीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसको दबाकर ऑल वाला नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों चैनल पे आप नया है तो एक बार विजिट कीजिए मेरे चैनल पे और उसका प्लेलिस्ट चाहिए, प्लेलिस्ट चेक कीजिए मेरे चैनल को। तो उसी हिसाब प्लेलिस्ट के हिसाब से मैं कैटेगरी करके एक एक करके सभी तरह का वीडियो डाल चुका हूँ। तो उसी प्लेलिस्ट में आप क्लिक कीजिए और वहीं पे देखिए कौन सा वीडियो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना और फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वाला वीडियो में। तो इस सर्किट को लेकर मैं बहुत सारा चेजर सर्किट भी बनाऊंगा, तो आगे मिलेंगे, वो कैसे तरह करेंगे देखेंगे। Thank You दोस्तों।